मतुरा स्थित कृष्ण जन्मभूमी शाही ईदगाह विवाद मामले में इलाहबाद हाई कोट ने बड़ा फैसला सुनाया है। अदालत ने मुस्लिन पक्ष की आपत्तियों से जुड़ी याचिका खारिस कर दी। न्यायमूर्ती मयंत कुमार जैन के फैसले से हिंदू पक्ष को बड़ी राहत मिली है। वहीं मुस्लिन पक्ष ने वक्ष एक्ट आदी का हवाला देते हुए हिंदू पक्ष की आचिकाओं को खारिस किये जाने की दलील पेश की है। अपने फैसले में हाई कोट ने कहा कि मालिकाना हग को लेकर हिंदू पक्ष की आचिकाएं सुनवाई योग्या है। इन पर सुनवाई जारी रहेगी। अदालत ने मुस्लिन पक्ष की आपतियों को खारिस कर दिया। आई कोट के फैसले के बाद अयोध्या के संदों ने इस मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। इस ने इस ने इसको पतर चल गया है। जाचने सबूत महां उसके पार से अठारे जाच कारे रही। और सभी जाचकाओं को देखने के बाद में मुस्लिन पक्ष की आजचकाओं को खारी किया। हिंदू पक्ष को कहा कि नहीं पोस्टन जोग है। और इससे पर सुनवाई होगी, यही तो निश्यत है, जड़े भी होगा. जड़े जड़े की तर्च पर ही मुथुरा कार्ज हो रहा है, प्रालम में जैसे यहां लोगर कोट में भी आदेश रहा, फिर हाय कोट गया, फिर सुप्रिम कोट ने जिस तरह से आदेश पारिश किया, यह विश्यता है, यह मुथुरा का भी होगा. बिदेशी आकरांताओं के द्वारा, क्रिश्न जनम भूमी मुथुरा में जो साही इदगाह मस्जिद बनी है, उसको हटने का आप रास्ता साफ हो गया है, जो साही इदगाह मस्जिद की ओर से याच्च का दायर की गई थी, वह इलाहवाद उच्च नियाले ने उसको खार भी विवास समाथ होगा और भब क्रिश्न जनम भूमी का निर्मार होगा, वहाँ जो इदगाह मस्जिद है, साही इदगाह मस्जिद है, वह कलंक भी बहुत जल्दी खतम होगा, यह मने 100 करोड हिंदू जो चाहते थे, वह आज हो गया, देर से हुआ, लेकिन दुरुस्त साही इदगाह कमेटी एबम सुन्नी सिंटल बोर्ड ने 7-11 के तहद आपत्ती किया था कि हिंदू पच्छ को कोट जाकर और इस पर मुकदमा लरने का रिकार नहीं है, वफ एक के तहद एबम अन और भी विशे पर उन्होंने आपत्ती किया था, लेकिन इलहाबाद हाइ कोट ने हिंदू के पक्च में सुनवाई करते हुए, ऐवध्या में जिस प्रकार से मुकदमे की सुनवाई हुई मुकदमे पर बहस हुई, सर्भे हुआ, खनन हुआ, उस पर कोट के द्वारा ये हुआ कि ऐसा किया जा सकता है और इस मुकदमे की और इस फैसले पर पहुंचा जा सकता है कि यहां पर मंदिर था कि मस्जिद था तो मंदिर के पच्छ में कोड का आदेशा है कोड को शाधुबाद है आभार है धंदवाद है और देखिये ऐसा है कि हम लोग को आसर विश्वास है क्योंकि वह जन्म भूमी है किसी भी प्रकार से मंदिर और मस्जिद का विबाद नहीं है यह जन्म भूमी का विबाद है और भगवान की जन्म भूमी हो है मंदिर मस्जिद की बात ही नहीं है मुसलमानों को ततकाल सुपुर्द कर देना चाहिए सौंद देना चाहिए लेकिन मुसलिम कौम के मानने वाले लोग कभी भी हिंदू के पच्छ में भाव ही उनकी निराती है हर जगा लड़ना ही लड़ना है तो हम लोग लड़कर मुकदमा को जीतेंगे और मंदिर का निर्मान करेंगे